नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Sunil Kumar, S.k.electrical channel पर आपका स्वागत है दोस्तों। तो दोस्तों आज हम आपको दिखाने वाले हैं Concretepump के बारे में। अगर Concretepump में उसके सिलेंडर में से ऑयल लीकेज की प्रॉब्लम आपको आ जाए तो आप क्या करोगे? सिलेंडर में से जब ऑयल लीक होने लगता है तो हमें उसमें क्या पार्ट चेंज करना होता है, इसी के बारे में हम आपको ये वीडियो दिखाने वाले हैं। और अगर आप इसको ध्यान से देख लोगे तो सच में ही ये आपकी बिल्कुल समझ में आ जाएगी और आप ये काम खुद कर पाओगे। वैसे हम ये सजेशन नहीं देते कि आप हमारी वीडियो को देख के किसी मशीन को खोल दो ऐसे ही बेफिक्र होगे। बहुत सोच समझ कर मशीन को खोलना चाहिए। अगर आप उसको करने में सच में ही सक्षम है तभी आप उसको खोलें। लेकिन अभी हम आपको वीडियो में जो दिखाने जा रहे हैं वो रियली है, प्रैक्टिकल है और विश्वास करने के लायक है। तो दोस्तों अगर हमारी वीडियो आपको पसंद आए तो उसे लाइक ज़रूर करें और हमारे चैनल S.k.electrical को सब्सक्राइब ज़रूर करें। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारे पास में एक्वेरियस का Concretepump है और इसके जो ये आपको सिलेंडर दिखाई दे रहे हैं इन्हीं की हमें सील चेंज करनी है। तो इसका पूरा प्रोसेस हम आपको बताने की कोशिश करेंगे। पार्ट के नाम कुछ ऐसा हो सकता है कि किसी एक दो के हमसे छूट जाएं बताने में, लेकिन अपनी कोशिश रहेगी कि आपको सारे पार्ट के नाम भी बताए जाएं जितना पॉसिबल हो सके। तो अभी हमें ये delivery सिलेंडर इसको बोलते हैं जिसको हमें खोलना है, इसकी सील चेंज करनी है। और ये इसका मेन जो इनपुट होता है जो hydraulic का वो यहाँ पे है। इसमें दो पंप दिए रहते हैं, एक एजिटेटर के लिए और एक मेन सारी जगह जो इसमें सिलेंडर में सप्लाई करता है hydraulic को, उसके लिए ये दो पंप हैं। ऊपर का छोटा पंप जो है ना एजिटेटर के लिए होता है स्पेशल। तो हम इसके सारे कनेक्शन खोल लेंगे क्योंकि हमें सिलेंडर को उतारना पड़ेगा उसकी सील चेंज करने के लिए। तो इसके सारे कनेक्शन खोल के इसका ऑयल हम सारे पाइपों में से निकाल लेंगे, इसको बिल्कुल फ्री कर लेंगे। और उससे पहले भी हमें ये ध्यान रखना पड़ता है कि हमें उसको उस पोजीशन में रखना पड़ता है जिससे कि उसका जो, जिसे देसी भाषा में हम डमरू भी बोल देते हैं, लेकिन वो जॉइंट जो है उसका फ्लेंच जॉइंट जो है वो बीच में आ जाए, जहाँ पे हम उसको वाटर यानी पानी भर के रखते हैं जिस टैंक में, उसके बीच में आ जाए, जिससे हमें उसे खोलने में आसानी रहे। तो वहाँ पे हमें करके उसे छोड़ देना चाहिए, तभी हमें इसकी खुलाई शुरू करनी चाहिए। तो ये प्लेट भी हमें हटानी पड़ेगी, सारे कनेक्शन हमें खोलने पड़ेंगे। इसमें से कनेक्शन को आप मार्क करके रख सकते हो, जो कनेक्शन आप जहां से खोलोगे वहीं पे आप लगाओगे। वैसे तो उसमें पाइप उसी साइज के रहते हैं और उसमें ज़्यादा दिक्कत नहीं होती है, वो पहचान में आ जाते हैं। तो स्पेसर फ्लैंच उसको बोलते हैं, जो हम इस जॉइंट की बात कर रहे हैं, स्पेसर फ्लैंच ये है। तो इसको हम यही बीच की कंडीशन में ही छोड़ेंगे, तभी जाके हमें आसानी होती है। और हम उसको भी दिखा सकते हैं आपको कि अगर हमने ये यहाँ पे नहीं छोड़ा तो उसको किस तरह से हम फिर निकाल लेंगे। लेकिन ये अभी अगर हम यहाँ पे करके छोड़ते हैं तो हमें इसको खोलने में आसानी रहती है और अपना काम बिल्कुल आसान हो जाता है। तो अभी पहले इसमें दो बोल्ट, हैक्स बोल्ट जो है वो लगे रहते हैं, तो उसको हम खोल लेंगे।
क्योंकि जिससे, जिसमें चाबी पन्ना हमारा लगता है वो हैक्स बोल्ट होता है और जिसमें एलन की लगती है उसमें वो एलन बोल्ट होता है। तो इस तरह से हम इसको अलग कर लेंगे यहाँ से और उसके बाद में जो सिलेंडर की तरफ का फ्लेंच जो हमें दिखाई दे रहा है उसमें बीच में तीन हमें जो है ना एलन बोल्ट दिखाई देंगे। इसमें ये चौदह एम एम की एलन की लगेगी, उससे हम वो तीन बोल्ट भी खोल लेंगे। तो वो बोल्ट है एलन बोल्ट। तो दोस्तों जब तक हम इस फ्लेंच को नहीं निकालेंगे तब तक हम सिलेंडर को पीछे नहीं खींच सकते हैं, क्योंकि इसमें जो होल होता है वो उसमें से पार नहीं हो पाएगा। तो इसको हमें खोलना ज़रूरी होता है। इसमें तीन बोल्ट ही दिए रहते हैं, वो हमारी जो मेन रोड होती है सिलेंडर की उसी में ही वो टाइट रहते हैं तीन बोल्ट। और इसको हम अच्छे से खोल लेंगे और ये आसानी से फिर बाहर आ जाएगा, सिर्फ इसका फ्लेंच बाहर आएगा क्योंकि बाकी तो वो मेन रोड रह जाएगी। और फिर हमें इसके पीछे के चार नट बोल्ट खोलने पड़ेंगे, जो हैक्स बोल्ट हैं हमारे वो खोलने पड़ेंगे, उसके हैक्स नट खोलने पड़ेंगे। तो हमने बोल्ट के बारे में आपको बताया कि जिस पे चाबी पाना लगता है वो हैक्स नट बोल्ट है और जिसमें एलन की लगती है वो एलन बोल्ट है। तो इस तरह से ये खोल लिए जाते हैं। चौदह नंबर की एलन की इसमें लग जाती है और अब हम इसको फ्लेंच को बाहर कर लेंगे और यहाँ से फिर हम इसको सिलेंडर को खोलना शुरू करेंगे बैक साइड से, क्योंकि उस पर ये इस तरह का फ्लेंच है इसका और इस तरह से ये इसमें टाइट रहते हैं। ये तीन होल हैं जिसमें ये बोल्ट टाइट रहते हैं। अब यहाँ से हम सिलेंडर को खोल लेंगे और उसके नीचे हम सेफ्टी के लिए बत्ते वत्ते भी रख लेते हैं, जिससे कि वो डायरेक्ट इसमें ना पड़े और रस्सी से इसको बांध के रखेंगे, जिससे डायरेक्ट वो ज़मीन पर ना गिरे और कोई इसका कनेक्शन पाइप डैमेज होने का खतरा ना रहे। और इस तरह से हम इसको बिल्कुल सेफ कंडीशन में खोल लेंगे। चार बोल्ट इसमें लगे रहते हैं, वो चार बोल्ट हम खोल लेते हैं और इसमें कम से कम आपको तीन आदमी की ज़रूरत, चार आदमी की ज़रूरत पड़ जाती है, क्योंकि ये भारी सिलेंडर होता है। अगर आपने रस्सी अच्छे से बांध के कहीं अच्छी फंस, अच्छी तरह से फंसाई हुई है तब तो काम चल जाता है दो तीन आदमी से, नहीं तो इसमें चार पांच आदमी उस टाइम पे इकट्ठे कर लिए जाते हैं। वैसे जहाँ पे नहीं आदमी इकट्ठे होते हैं वहाँ पे थोड़ा दिमाग से काम लेके इसको रस्सी से बांध के दो आदमी भी इसका काम कर लेते हैं। तो इस तरह से हम इसको ऐसे हिला के इसको पीछे से निकाल लेते हैं यहाँ से, क्योंकि हमने इसके सारे नट खोल लिए हैं और इसको बिल्कुल एकदम फ्री कर लिया है। तो ये delivery सिलेंडर होता है, delivery सिलेंडर ये खुल चुका है। तो इस तरह से नीचे बत्ता रखा हुआ है, देखो इस पे गिरेगा तो इतना ज़्यादा कुछ नुकसान होने की संभावना नहीं रहती है। अब हम इस प्लेट के ये सारे के सारे बोल्ट खोल लेते हैं। और दोस्तों बोल्ट खोलने के सबके अपने अपने तरीके हैं। जैसे हमने अभी यहाँ पे पाना फंसाया हुआ है, आप किसी सरिये को फंसा के या किसी और चीज़ को फंसा के कैसे भी करके हमें ये बोल्ट खोलने होते हैं। तो ये गाइड बुश है, हेड फ्लेंच है, इस तरह से ये इसके नाम है। और हम इसको जब खोलेंगे तो हमें इसमें आउटर की जगह पे भी रिंग मिलेंगे और इनर में भी रिंग मिलेंगे, इसमें हमें सील दिखाई देगी। तो वो हम आपको बताएंगे, उसका नाम भी हम आपको बताएंगे कि वो टोटल असेंबली जो होती है वो क्या कहलाती है। और इस तरह से जैसे ये गाइड प्लेट यहाँ से निकल जाएगी, यहाँ से गाइड बुश ये निकल जाएगा, तब हमें ये दिखाई दे रहा है, जो हमें ये कॉपर टाइप पित्तल का जो ये दिखाई दे रहा है, ये इसके अंदर सारी सील है और ये इसको सपोर्ट रिंग हम इसको बोल सकते हैं, वो सपोर्ट करने के लिए है। तो इस तरह से हम इसको थोड़ा सा ऐसे फंसा के थोड़ी रोड को बाहर कर लेंगे, इसका जो अंदर का जो सिस्टम है उसको बिल्कुल बाहर कर लेंगे। हाउसिंग हम सिंपल भाषा में उसको बोल सकते हैं। इस हाउसिंग को हम बाहर कर लेंगे। इस हाउसिंग में ही हमें वो सारे की सारी सील डालनी होती है, क्योंकि इसका काम होता है कि इसके अंदर जो, जो हमारा Hydraulic फ्लो होता है वो प्रेशर से एकदम बाहर लीक ना हो, बिल्कुल भी ज़रा सा भी लीक ना हो, क्योंकि उसमें प्रेशर बहुत ज़्यादा रहता है अंदर, तो उसको ये बिल्कुल बाहर नहीं आने देता है, सिर्फ रोड अंदर बाहर होती रहती है, बाकी ऑयल बिल्कुल अंदर ही रह जाता है। तो इस तरह से हम इसको ऐसे बिल्कुल बाहर निकाल लेंगे और तब जाके हम इसमें सील चेंज करेंगे। तो ये इसका प्रोसेस हम आपको धीरे-धीरे ऐसे दिखाने की कोशिश करें, तो अगर आपने ध्यान से देख लिया तो आप इसको चेंज कर पाओगे, क्योंकि आप इसमें सारा प्रोसेस उसमें देख सकते हो वीडियो में कि हमने कैसे इसको चेंज किया है। तो इसमें लीकेज की प्रॉब्लम जब आ जाती है तब इसको आप ऐसे चेंज कर सकते हैं। तो ऐसे धीरे-धीरे इसको, इसमें किसी चीज़ की चोट ना मारे और सफाई का बिल्कुल ध्यान रखें। तो चोट भी अगर मारनी है तो इसमें बत्ता यूज़ करें, इसमें डायरेक्ट हथौड़ा ना लगाएं कहीं पे भी, क्योंकि इसमें डैमेज होने का खतरा ज़्यादा रहता है। तो इस तरह से ये इसकी सील निकल जाती है। यहाँ पे आप ये वन बाय वन आप ये देख लो, ये देखो जैसे निकलती चली जाती है। इसमें तीन हार्ड सील मिलती हैं और दो सॉफ्ट सील मिलती है, और एक हमें इसका जो सपोर्ट रिंग है वो मिलता है, और ये वाइट वाला एक मिलता है जो स्टार्टिंग में डला रहता है। तो इस तरह से इसका ये पूरा सेट रहता है। इसमें दो ही सॉफ्ट रिंग रहते हैं और सील रहती है, बाकी तीन हार्ड रहती है, और एक ये वाइट वाला इसका बिल्कुल बेस रहता है जो स्टार्टिंग में डलता है। तो अब आप नई का भी आप देख सकते हो इस तरह, ये वाइट वाला हमने जो आपको दिखाया ये सबसे पहले डलेगा इसमें, और ये पूरा का पूरा सेट इसका बना हुआ आता है। देखो आप इसमें देख सकते हैं ये तो बड़ी बड़ी जो पांच आपको दिखाई दे रही है, इसमें से दो सॉफ्ट हैं और तीन हार्ड हैं, और एक जो बिल्कुल लास्ट में है नीले कलर की, तो वो बिल्कुल एकदम लास्ट में डलती है, जिससे कि वो बाहर का कचरा अंदर ना जाने दे। और इसका जो गहरा वाला वी शेप का जो आकार है वो जो है ना Hydraulic ऑयल की तरफ, जिधर Hydraulic ऑयल का फ्लो रहता है वहां पे उस तरफ इसका मुंह रहता है, जिस तरह जिससे कि अगर Hydraulic का फ्लो ज़्यादा हो और इसमें आए प्रेशर से, तो पहले इसका नाम देख लो, मेन Hydraulic सिलेंडर सील्स हैं।
तो हमने ये आपको बताया इसका गहरा वाला जो वी शेप का आकार है वो तेल की तरफ रहता है, नहीं ऑयल की तरफ रहता है, hydraulic ऑयल की तरफ, जिससे कि ऑयल का जितना भी ज़्यादा फ्लो होगा वो इसके मुंह को खोल देगा और ये और टाइट होती चली जाएगी और सील में से बिल्कुल भी ऑयल बाहर नहीं आएगा, सिलेंडर से बाहर बिल्कुल नहीं आएगा। तो ये इसका तरीका होता है। अगर आप ध्यान भी ना दें कि हमने कैसे निकाली है तो आपको ये ध्यान रखना चाहिए, चाहे आप किसी भी तरह की डाल रहे हो सील इसमें, तो इसका जो गहरा वाला हिस्सा होता है वो ऑयल की तरफ रहेगा। अब इसमें से ये एक रिंग, ओ रिंग हमने ये निकाल लिया और ऊपर से ये बैकअप रिंग बोलते हैं इसको, वाइट वाले को ये बैकअप रिंग होता है, ओ रिंग का बैकअप रिंग होता है। आप इसको देख भी सकते हैं, ये बैकअप रिंग है। और इसके अलावा ये ओ, बिल्कुल एकदम Cilinder Seal की और ये ओ रिंग है। तो इस तरह से हम इसको निकाल लेते हैं और इसको ब्लेड व्लेड से ना ट्राई करें क्योंकि कहीं पे भी हम इसमें स्क्रैच देना नहीं चाहेंगे। और ये बिल्कुल एकदम बार बार सफाई से काम करें और जब सारी सील निकल जाए तो इसकी सफाई एकदम अच्छे से कर, करें, सफाई एकदम बार बार करें, क्योंकि हम नहीं चाहेंगे कि इसमें कोई माइक्रो एमएम में भी कण कोई इसमें किसी मेटल का या धूल का कोई अंदर जाए, हम बिल्कुल नहीं चाहेंगे। इसमें बिल्कुल एकदम साफ सुथरा पार्ट लगना चाहिए। तो इस तरह से पहले हम इसका ये आउटर जो बैकअप रिंग है वो डाल लेंगे। हम इसमें पहले बाद में कुछ नहीं है, हम इसको बाद में भी डाल सकते हैं, पहले भी डाल सकते हैं, वो अपने अपने काम करने के तरीके होते हैं सबके। तो इस तरह से पहले ये इसमें नीचे की साइड में ये रहेगा और इसके ऊपर फिर हमारा ये ओ रिंग रहेगा। तो ये ओ रिंग हो गया, क्योंकि बाहर की तरफ यही रहेगा, जो ब्लैक कलर का हमारा ओ रिंग है ये बाहर की तरफ रहेगा। तो इस तरह से इसको बार बार साफ करके हम लगा रहे हैं, क्योंकि इसमें हम बिल्कुल नहीं चाहेंगे कि थोड़ा सा भी धूल का कण इसमें। तो ये जो हमने आपको बताया कि जो ब्लैक कलर का है देखो ये अंदर की तरफ, और एक जो हार्ड वाला जो बैकअप रिंग है वो बाहर की तरफ, क्योंकि पहले से जो बाहर से कुछ धूल या किसी चीज़ का कण जाएगा तो उसको बाहर में ये रोक लेगा। और तेल की तरफ हमारा जो ऑयल की तरफ है वो रबड़ वाला रिंग वैसा रहेगा, ब्लैक वाला। तो ये वो इसका सपोर्ट रिंग है जो सील को सपोर्ट दे के रखता है। तो इस तरह से ये सारी सील हम इसमें डाल देंगे और पहले इसमें वाइट वाली ये ऊपर की जो दिखाई दे रही है ये चली जाएगी, और उसके बाद में पहले सबसे पहले एक हार्ड सील डलेगी, उसके बाद में एक सॉफ्ट डलेगी। तो पहले हम इसको वाइट वाली हमने फंसा दी है, अब इसमें ये एक हार्ड वाली हो गई पहले, और आप देख सकते हैं गहरा जो हिस्सा है इसका वी शेप का वो हमने अंदर की तरफ रखा है मुंह उसका, क्योंकि उधर ही ऑयल का सारा काम रहता है, बाहर में नहीं रहता है। तो ऑयल हमें बाहर आने से रोकना है और कुछ भी पार्ट इसका अंदर जाने से रोकना है, तो वो बाहर से भी रुक जाएगा।
क्योंकि बाहर में भी एक अलग से सील इसकी रहती है। तो एक अभी हमने ये हार्ड वाली डाली है इसमें, तो हार्ड वाली में हमें थोड़ा स्क्रू ड्राइवर से उसको प्रेस करना पड़ता है हल्के हल्के, तेज़ी से ट्राई ना करें जिससे कुछ डैमेज होने का खतरा बने। तो अब सॉफ्ट वाली आप देखेंगे सॉफ्ट वाली ऐसे ही बड़ी आसानी से ये चली जाती है। सॉफ्ट वाली में हमें ज़्यादा ताकत लगाने की इसमें ज़रूरत नहीं पड़ती है। अब इसके बाद में फिर एक हार्ड सील आ जाएगी, तो उसको फिर हमें थोड़ी सी ताकत उसमें लगानी पड़ेगी। तो इस तरह से इसमें दो सॉफ्ट आ जाएंगी और तीन हार्ड आ जाएंगी। अब ये दूसरे नंबर की हार्ड सील है जो इसमें जा रही है, एक, एक हमारी इसमें सॉफ्ट वाली जा चुकी है। अब इसके बाद में एक सॉफ्ट आएगी बस, और फिर एक हार्ड आ जाएगी। तो अभी हम इसको अच्छे से फंसा लेते हैं पहले। तो दोस्तों इसमें सफाई का बिल्कुल ध्यान रखना है आपको, मिट्टी के या किसी भी मेटल के कण कोई इसमें ना जाए, बिल्कुल एकदम इसको रोड जो है हमारी इसकी सिलेंडर की वो बिल्कुल साफ सुथरी रहनी चाहिए, इसमें कोई भी गंदगी नहीं जानी चाहिए, तभी हमारी सील सेफ रह पाती है। नहीं तो इसमें छोटा सा मेटल का टुकड़ा भी अगर चला जाता है तो वो सील को ख़राब कर देता है। तो ये सॉफ्ट वाली दूसरे नंबर की हो गई और ये हार्ड वाली सील तीसरे नंबर की हो गई। इतनी ही सील इसमें रहती है। अब इसका जो सपोर्ट रिंग है लास्ट वाला वो हम इसमें डालेंगे और उसको हम फिर अंदर पैक कर देंगे इसमें। तो ऐसे काम करने के सारे सबके अपने अपने तरीके होते हैं। कोई हो सकता है कि कोई एक साथ में भी सारी सील डाल दे, तो हम ये नहीं कहेंगे कि एक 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 करके ही डालें। सबके अपने अपने तरीके होते हैं दोस्तों काम करने के। कोई बड़ी जल्दी भी काम कर देता है, कोई थोड़ा टाइम लगा के काम कर देता है, लेकिन काम होने से मतलब है। तो इस तरह से अब इसको यहाँ पे पैक कर दिया जाएगा और फिर इसको ये वाली जो Cilinder Seal है ये भी, ये स्क्रैपर रिंग बोलते हैं इसको, ये भी लगेगा सबसे लास्ट में। इस तरह से ये यहाँ पे फंस जाता है, क्योंकि सबसे पहले बाहर से कुछ अंदर जाने से रोकने के लिए इसी का रोल रहता है। ये स्क्रैपर रिंग जो है वो बाहर से कुछ भी चीज़ अंदर जाने से रोक देता है और ये अंदर तक नहीं पहुंचने देता है बिल्कुल भी। और सारे के सारे बोल्ट हम इसके टाइट करेंगे और फिर इसको अंदर फंसा के फिर अच्छे से टाइट करेंगे, क्योंकि यहाँ पे ये सारे टाइट नहीं हो पाते हैं। और दोस्तों अगर हमारी वीडियो से आपकी थोड़ी सी भी हेल्प होती है और अगर थोड़ा सा भी आपको समझ में आता है तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक ज़रूर करें और हमारे चैनल S.k.electrical को सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि कंस्ट्रक्शन से जुड़ी हुई सारी जानकारी आपको, चाहे वो इलेक्ट्रिकल हो या मैकेनिकल हो, आपको इस पर मिलती रहेगी। अभी हो सकता है कि हमारी वीडियो आपको इतनी अच्छी ना लगती हो, लेकिन हम कोशिश करेंगे कि फ्यूचर में अपनी वीडियो को और बेहतर बनाएंगे। और इस तरह से आप देख सकते हैं जब हम इसको अंदर प्रेस करेंगे तो हम इसमें भी सफाई का ध्यान रखेंगे कि अगर हम बत्ते पे चोट मारेंगे तो उसमें से कुछ गंदगी अंदर ना जाए, तो अच्छी तरह हम कपड़ा ढक के इस पर तब चोट मार तब प्रेस करेंगे इसको।
और तब जाके इस पर हथौड़े से चोट मारेंगे, क्योंकि अंदर हमें बिल्कुल गंदगी जाने से बचानी है इसमें, उस चीज़ का हमें बिल्कुल ध्यान रखना है। तो इस तरह से वो जो इसकी हाउसिंग है सील की वो अंदर जा चुकी है और अब हम कपड़ा हटा देते हैं। तो देखो आप देख सकते हो कि ये बिल्कुल एकदम सही बैठ गया है और अब हम इनको और टाइट कर लेंगे जैसे कि, और फिर इसको सिलेंडर को वापस वहीं पे फिट कर देंगे, फिर सारे कनेक्शन इसके लगा देंगे और चला के फिर हम इसको देखेंगे कि इसमें कोई लीकेज तो नहीं है। लेकिन अब लीकेज का कोई मतलब नहीं है क्योंकि सील बिल्कुल एकदम सेफ्टी से इसमें डाल दी गई है। तो दोस्तों इसी तरह हम आपको ये इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल वीडियो कंस्ट्रक्शन से जुड़ी हुई इस पे देते रहेंगे। तो आप हमें ज़रूर अपना प्यार दें और हमारे चैनल S.k.electrical को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो इस तरह से फिर ये लगा दी जाती है और यहाँ पे फिर इसकी पीछे की प्लेट भी सेट कर दी जाती है। तो दोनों की हम।